नमस्कार, आकाश्वानी से प्रसुत है समाचार संध्या जम्मू कश्मीर के पुलवामा में सेना के साथ मुटभेड में तीन आतंगवादी धेर, एक मेजर सही चार सेनेकर में शहीद प्रधानमंती नरेंद्र मुदी ने कहा पुलवामा हमला दर्चाता है कि बाचीत का समय समाथ हो गया है और आतंगवाद तथा इसके समर्थकों से निपटने के लिए विश्व को एक जोट हो ना होगा भारत ने पाकिस्तान पर कुल भूशन जाधा मामले में दुश्प्रेचार के लिए अंतराश्टिय नयायले का दुरूप्योग करने का आरूप लगाया भारत और अर्जन्टीना ने अपने बहुप अक्षे सहयोग को बढ़ा कर रणनीतिक साज़ेदारी करने का निरणे लिया रक्षा और कृशे साइथ विभिन क्षेत्रों में दस समझोता क्यापनों पर हस्ताक्षेर किये भारत और मुरख को आतंगवाद का मुकाबला करने के लिए साइक्त कारे समोग गठित करने पर सहमत और तीन भारते महिला मुक्यबाद बुलगारिया में स्ट्रांजा मेमोरियल टूनामेंट के फाइनल में समचार संधिया के साथ मैं लवली निगम जमो कश्मिर के पुलवामा जिले में आतंगवादियों के साथ होई मुटभेड में तीन आतंगवादी मारे गए और एक मेजर सहित सेना के चार जवान शहीद हो गए कल आधी रात को जिले के पिंग लेना इलाके में शुरू होई कारेवाई आजशाम समापत होई गोली बारी में एक पुलिस कर्मी और एक नागरिक की भी मृत्य हो गई मुटभेड में गायल आच सुरक्षा कर्मी में सेना का एक ब्रिगेडियर एक लेटिनेंट करनल एक मेजर और पुलिस उपमाने रिक्षिक शामल है पुलिस ने बताए कि मारे गए आतंकवादियों में पुल्वामा में हालिया आतंकी हमले का मास्टर माइंड जैशे मोहमत का कमांडर कामरान गाजी हो सकता है सरकारी सूत्रों ने बताये कि आतंकवादियों के गुट और कामरान गाजी के पहचान के पुष्टी की जा रही है सुरक्षा सूत्रों ने बताये कि रिहाशे इलाके में कुछ और आतंकवादियों के छिपे होने के आशंका को देखते हुए मोटभेड स्थल के आसपास तलाशी अभी आन जारी है ग्री मंतिर राजनाप सिंग ने कहा है कि सुरक्षा बल आतंक वादियों का सफलता पूर्वक सफाया कर रहे है आज ने दिली में एक समार होके इतर जमू कश्मीर के पुलवामा में हुई मुटभेड परशे सिंग ने कहा कि सुरक्षा बलो का मनोवल बहुत बढ़ हुआ है विदेश राजे मंतिर जनरल वीके सिंग ने कहा कि पुलवामा आतंक की हमली के बाद पाकिस्तान अंतर राश्रे स्तर पर अलग थलग पड़ गया है आज शिंगला में मीडिया से बाद चीत में उन्होंने कहा कि 40 से अधिक देशों ने पड़ोसी देश के खिलाफ कड़े बयान जारी किये हैं ये हमारी कूट नीतिक नीति की बड़ी सफलता है राश्रे दिश्टिहिं संग के कारे करताओं ने पुलवामा आतंग की हमले के खिलाब विरोध जतानी तथा शहीदों के परिवारों के प्रती एक जुटता प्रदर्शित करते वे इंडिया गेट सित अमर जवान जियोती पर प्रदर्शिन किया संग के महासचेव संतोष कुमार रूंग्टा के नेतरत्व में सभी सदस्यों ने शहीदों के परिवारों की हर संभव मदद करने का संग कल्प विएक किया जम्मू शहर में आज कर्फ्यू में तीन घंटे के ढिल दी गई थी पुलवामा में आतंकी हमले के विरोध में पाकिस्तान के खिलाफ प्रदर्शन अच्छटपट हिंसक घटनाओं के मदे नजर शुकरवार को कर्फ्यू लगा दिया गया था प्रशासर ने लोगों से शान्ती विवस्था कायम रखने और अवांच ने तत्वों पर निगा रखने की अपील की है शहर में शेक्षणिक संसान बंद रहे और आज होने वाली सभी परिक्षायर सगित कर दे गई जम्मू विशेविद्याले ने कल होने वारी सभी परिशायर सगित कर दी हैं इस बीट जम्मू कश्मीर पेशासर ने आज राज्ट्रे राजधानिक शिद्र दिल्ली, मेरट, जैपुर, भुपाल, चंडिगड, अलिगड, बेंगलूरू और पुणे में पढ़ने वाले जम्मू कश्मीर के छात्रों से समन्वे स्थापित करने के लिए संपर्क अधिकारी नियुक किया है इन छात्रों को सलहा दी गई है कि वे किसी समस्या के निदान के लिए अधिकारीों से संपर्क में रहें प्रधान मंत्री नरिंद्र मूदी ने कहा है कि पुल्वामा आतंग की हमला दर्शाता है कि आतंगवाद से निपटने के लिए बाचीत का समय अपसमाप्त हो चुका है आज ने दिली में अजन्टीना के राष्टपती मुरेसियो मेकरी के साथ शिशमंडल स्तर की वारता के बाद समवाद दाताओं को संबोधित करते वे प्रधान मंत्री ने कहा कि आतंगवाद के खिलाफ कारेवाई में देरी नहीं होनी चाहिए क्योंकि इस से आतंगवाद को और बढ़ावा मिल रहा है मैं और राष्टपती माकरी इस बात पर सहमत है कि आतंगवाद वैश्विक स्थांती और सिर्था के लिए बहुत बड़ा गंबीर खत्रा है उलवावा में हुआ क्रूर आतंगवादी हमला यह दिखाता है कि अब बातों का समय निकल चुका है अ अब सारी दुनिया को आतंगवाद और उसके समर्थकों के विरूत एक जूट होकर ठोस कदम उठाने की आवश्चक्ता है अर्जंटीना को कृशी के एक शेत्व महाशक्ती बताते हुए शिमोधी ने कहा कि भारत खादे सुरक्षा के मामले में उसे अपने सहियोगी के रूप में देखता है शेमोधी ने बताये कि भारत और अर्जंटीना के बीच वेफार पिछले दस वर्षों तक तीन अरब डॉलर तक पहुँच चुका है अपने वक्तवे में अर्जंटीना के राश्पती मुरिसियो मेकरी ने कुलवामा आतंग के हमले की कड़ी निंदा की शेम मेकरी ने कहा कि बहुपक्षे सहयोग और विविदता पर अर्जंटीना और भारत के विचार एक जैसे हैं दोनों देशों ने रक्षा, परेटन, आउशदी निर्मान और कृशी साइद रिभिन क्षेत्रों में दस सहमती पत्रों पर हस्ताक्षिर किये भारत अर्जंटीना ने परसपर समरेथी के लिए प्रमुक्षेत्रों को ध्यान में रखते हुए बहुपक्षे सहयोग को रणनीतिक भागीदारी के रूप में बदलने काने रणने लिया है प्रैधरमंती नरेंद्र मोदी और अर्जंटीना के राष्ट्रपती मौरिसयो मेक्री के बीच नेदिल्ले में हुई शिष्टमंडल स्तर की वारता के बाद जारी सैप्त वक्तवे में ये बात कही गई वक्तवे में कहा गया है कि दोनों पक्षों ने परस पर लाबदाई, सह्योग और राजनितिक, आर्थिक, तक्नीकी, ऊर्जा, खनन, सुझना प्रवद्योगी की वईज्यानिक और सांस्क्रिसिक खित्रों में भागीदारी पर संतोश वेक्त किया शी मोधी और शी मेक्री ने सांस्राज सुरक्षा परिशद में व्यापक सुधार की आविशक्ता दोहराई, दोनों पक्षों ने विभिन पक्षिया संगठनों की चुनाओं में एक दूसरी की उम्मीद्वारों को दिये गए समर्थन के प्रति संतोश वेक्त किया ये समाचार आपा काश्वन से सुन रहे हैं पीटों और बेटियों में फरक्या करना, बेटियों के पंखो को खुलने वीजे, उन्हें उडने वीजे बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ, महिला एवंबाल विकास मंत्रा ने द्वारब, जन हिप में जारी पूर्वा, तुम कार चलाते समय खाना क्यों खाती हो? अरे, लेट हो जाता है घर से ओपिस के लिए निकलने में, तो कार में इखा लेती हूँ, लो, तुम भी खाओ ना? नो थैंक्स, अच्छा, फोकस कर पाती हो ड्राविंग पर, क्या मतलब? जानती हो, इसे distracted driving कहते हैं और जो तुम कर रही हो न, उसे फालतू की tension, कुछ नहीं होगा यार देखा, ये होता है distracted driving करने से, आज सो बच गए, लेकिन शायद कलना बचे ध्यान रहे, distracted driving हो सकती है, distracted driving, तो फोकस रखे driving पर सड़क परिवहनवा राजमार्ग मंत्राले, भार सरकार द्वारा जन हित में जारी अमा देख या रहे हो भाईया, कभी यहाँ, कभी वहाँ, आखिर तुम्हें जाना है कहाँ? टॉयलेट ढूंड रहा हूं सेल अरे भाई, ये भी कोई धूंड रे की चीज़ है, टॉयलेट तु आपकी पॉकिट में है पॉकिट में टॉयलेट? हाँ, अब पब्लिक टॉयलेट को धूंड रहा हुआ आसान गूगल मैप में SBM टॉयलेट टॉयलेट टाइप करो और वड़ी आसानी से टॉयलेट खोजो और सीधा पहुचो अरे वा, मिल गया रहर याद रहे, टॉयलेट का फीडबेक देना और रेटिंग करना न भूले अपने शेहर को स्वच्छ सर्वीच्षण 2019 में अववल बनाए आवासन और शेहरी कारे मंत्राले द्वारा जनहित में जारी ये आकाश्वणी है भारत ने पाकिस्तान पर तुछ प्रेचार के लिए अंतराष्टिय न्यायले का दुरूपियों करने का आरूप लगाया है आज हेग में साइप्त राष्ट्र की शिर्ष अदालत में कुल्भूशन जादव मामले की चार दिन के सुनवाई के पहले दिन भारत नहीं आरूप लगाया भारते नोसेना के सेवा निवरत अधिकारिक कुल्भूशन जादव को पाकिस्तान के एक सैनिक अदालत ने जासुसी के आरूप में मौत की सदर सुनई है भारत का प्रते दित्व करते वे पूरू सॉलिसिते जनरल हरिश सालवे ने कहा कि एक दुर्भागे पूर्ण मामला है जहां एक निर्दोश भारते का जीवन खत्रे में है उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के कहानी पूरी तरहां से मन घरंत है पाकिस्तान की कहानी हमेशा तथ्यों पर बयानबाजी और भटकाने वाली रही है सेन्ने अदालत द्वारा किया गया ट्रायल निराशा जनक रूप से नियत प्रक्रिया के नियुंतम मानकों को भी पूरा करने में विफल रहा है विएनय कन्वेंशन के अनुच्छे दिचस के उलंगन के कारण जादव को कांसुलर एक्सस के बिना हिरासत में रखना घैर कानोनी घुषित किया जाएगी जाधव को जिस तरह तीन साल तक रस्त में रख कर प्रताडित किया गया इसके मदे नजर मानव अधिकारों के हित में उनकी रिहाई तुरंट की जाने चाहिए विदेश मंति सुष्मा स्वेराज और मुरक्को के विदेश मंती नासिर बोरिच्छा के बीच मुरक्को की राजधानी रबात में प्रतिल दिमंडल स्तरकी वारता के बाद आज चार सहमती पत्रों पर हस्ताक्षित किये गए पैठर के बार श्रीमतिस्वराज ने कहा कि इन समझोतों में आतंकवाद से मुकाबले पर साइफकारे सम्मू का गठन, आवास और मानुए बसावट व्यपारिक वीजा जारी करने के लिए प्रक्रियाओं को सोविधा जनक बनाना शामिल है भारत कई दशकों से सीमापार आतंकवाद का शिकार रहा है, इसलिए आज हमारे मित्र देश मुरुकों के साथ एक काउंटर टर्रोरिजम के विशे पर हुआ समझोता हमारे लिए बहुत एहमियत रखता है इसी तरहे व्याफसाइक वीजा को आसान करने वाला समझाता हम दोनों देशों के मद्धि व्यापार बढ़ाने की दिशा में एक मील का पत्थर साबित होगा विदेश मंत्राले के प्रवक्ता रवीश कुमार ने कहा कि श्रीमती स्वेराज और मुरकों के विदेश मंती ने रक्षा और सुरक्षा आतंकवाद और वैपार तथनी वेश सहित काई प्षित्रों में दिवपक्षिय सहयोग बढ़ाने के तरीकों पर चर्चा किये ग्रीमंती राजनार सिंग ने कहा है कि साइबर अपराद पारंपरिक पुलिस सिंग के मामल सामने एक चुनोतिके रूप में उभरा है आज के साइबर युग में पुलिस का कार चैतर का और सीमित विस्तार हो चुगा है और यह हमारी ट्रडिशनल पुलिस के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है और इस चैतर में दूसरी गंभीर चुनोती है इसकिल्स की और साइबर अपरादों की इनिवस्तिगेशन में इनफार्मेशन टेकलोजी, फॉरंसिक्स इत्यादी का बेसिक नालेज होना आज बहुत ही आवश्यक हो गया है यह समाचार आकाश्वणी से प्रसा रिद्के जा रही है पापा, कल मैं 15 की हो जाओंगे, कहीं ले चलो आहाँ, चलेंगे न, पोस्ट ओफिस मेरा मतलब घुमाने ले जाने से था घूब में भी जाएंगे, लेकिन पोस्ट ओफिस पहले जाएंगे लेकिन क्यों? पाँच या पंदरा की उमरू पर आधार में बच्चों के बायोमेट्रिक्स अपडेट करवाने होते हैं ये अपडेट पोस्ट ओफिस या बैंक के आधार के अंदर पर होता है और उसके बाद मूवी आहाँ, उसके बाद मूवी आधार केंदरों की लिस्ट uidi.gov.in पर या 1947 पर कॉल करके मिलेगी मेरा आधार, मेरी पहचान मुबारक हो, पोटी हुई है दादा जी घर का मुख्या होने के नाते अब आप पंचाय जाईए और जन्म का पंजी करण कराईए ये 21 दिन के भीतर कराना कानूनन जरूरी है हाँ, जन्म का पंजी करण, हर बचे का जन्म सिद्ध अधिकार है ताज महल के साई में, कना शिल्प और संस्कती का उत्सव ताज महुत्सव, अठारे से 27 फरवरी शिल्प ग्राम आगरा में आप सबका हार्दिक स्वागत है समचर संध्या में आपका फिर स्वागत है पूर जूनियर विश्व चैंपेन निखत जरीन सही तीन भारतिय महिला मुक्यबास बुलगारिया के सूफिया में, सतरवे सांजा मेमोरियल टूनमेंट के फाइनल में पहुँच गई है आगामी लोकसभार विधान सबा चुनावों के लिए सीटों के बटवारे के बारी में समझा होता हो गया है आज शाम मुंबई में शिरसेना प्रमुक उद्धर ठाकरे और भाजवा अदश अमिशा की मौजूदगी में महराष्ट की मुख्य मंत्री देविंड फडंगीस ने समवाद दातों को बताया कि आगामी लोकसभा चुनाव में भाजवा 25 सीटों पर अशे से न 23 सीटों पर चुनाव लड़ेगी बिहार विधान सबने नौकरियों और शेक्षनक संसाओं में आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के लिए 10 प्रतिशत आरक्षन विदेक आज पारित कर दिया मुखे मती नितिश कुमार ने कहा कि सरकार द्वारा इस सम्मन में सारी प्रक्रिया शिग ही पूरी कर ली जाएंगी राश्टमदी रामनात कोविन ने गुरु रविदास जेन्ती की पूरो संध्या पर सभी देशवासियों कोशब काम नहीं दी है एक संधेश में शिग कोविन ने कहा कि गुरु रविदास उन संतों में से थे जोने उत्तर भारत में भक्ती आंदोलन का नेत्रत्र किया बंबई शहर बजार का सम्मीदी सूचकांक आज 311 अंक गिर कर 35,498 पर बंद हुआ निफ्टी भी 83 अंकी गिरावट के साथ 10,641 पर आ गया आकाश्वाणी के समचा सिवा प्रभाग से आज प्रसारित होने वाले सापता है कारिक्रम पब्लिक स्पीक का विशे है स्वाइन फ्लू के प्रती जाग रुपता और इस से बचाओ ये कारिक्रम एफम गोल और अच्रिक्ट मीट्रों पर राद साढ़े नो बजे से प्रसा रित किया जाएगा अंत में मुख्य समचार एक बर फिर जम्मू कश्मिर के पुलवामा में सेना के साथ मुड़भेण में तीन आतंगवादी मारे गए हैं एक मेजर सहीच चार से निकरमी शहीद हो गए हैं प्रधान मंती नरिंद्र मोदी ने कहा है कि पुलवामा हमला दर्शाता है कि बाचीत का समय समर्थ हो गया है और आतंगवाद जथा इसके समर्थकों से निपचने के लिए विश्व को एक जुट हो ना होगा भारत ने पाकिस्तान पर कुलभूशन जादों मामले में दुश्प्रेचार के लिए अंतराश्य न्यायले का दुरुप्यों करने का आरूप लगाया है भारत और अर्जिन चीना ने अपने बहुत पक्षिय सहीव को बढ़ा कर रणनीतिक साजेदारी करने का निरणे लिया है रक्षा और कृषी साहित विभिन एक्षित्रों में दस समझोता ग्यापनों पर हस्ताक्षिर किये गए तीन भारते महिला मुके बास बुलगारिया में स्टांजा मेमोलियो टूनमेंट के फाइनल में पहुँच गए है इसके साथ ही समझा संध्या का ये अंग समाप्त हुआ नमस्कार